ईश्वर के बारे में जितना भी विचार करता हूँ, उतनी ही इस बात में प्रतीति बढ़ती जाती है कि ईश्वर हमारे कर्मों का संपूर्ण योग फल है। जो मनुष्य को उचित कर्म करने की प्रेरणा देता है वह भी ईश्वर ही है। जो कुछ भी जीवित है उसका संपूर्ण योग फल ईश्वर है। जो मनुष्य को भाग्य की कठपुतली मात्र बनाता है वह ईश्वर ही तो है। और जो सभी विपत्तियों में दृढ़ रखता है वह भी ईश्वर है। ईश्वर भजन का अर्थ है उसके गुण का गान। प्रार्थना का अर्थ है अपनी अयोग्यता, अपनी अशक्ति की स्वीकृति। ईश्वर के सहस्त्र अर्थात अनेक नाम हैं, अथवा हम यूँ भी कह सकते हैं कि वह नामहीन है। जो नाम हमको अच्छा मालूम हो उसी नाम से हम ईश्वर को भजें, उसकी प्रार्थना करें। कोई उसे राम के नाम से पहचानते हैं तो कोई कृष्ण के नाम से, कोई उसे रहीम कहता है तो कोई गॉड। ये सब एक ही चैतन्य को भजते हैं, परंतु जिस प्रकार एक ही तरह का भोजन सबको नहीं रुचता, उसी तरह एक नाम भी सबको नहीं रुचता। जिसका जिससे संपर्क होता है उसी नाम से वह ईश्वर को पहचानता है और वह अंतर्यामी होने के कारण हमारे हृदय के भाव को पहचान कर हमारी योग्यता के अनुसार हमारी सुनता है।